दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ में guldaudi plant को शेयर करूँगी। गुलदाउदी सर्दियों के मौसम में एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करने वाला पौधा है और पूरी सर्दी ये भर भर के फूल देता है। और अगर इसे अच्छे से केयर कर ले जाते हैं और पौधा बच जाता है तो इसकी कटिंग से फिर अगले सीज़न के लिए ढेरों नए पौधे तैयार कर लिए जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा महीना अक्टूबर का चल रहा है गुलदाउदी के पौधे पर कुछ ज़रूरी काम करने के लिए। और अगर इस समय ये ज़रूरी काम कर लिए जाते हैं और ये fertilizer दे दी जाती है तो पूरी सर्दी गुलदाउदी के पौधे पर बड्स ही बड्स बनती रहती हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि ये कौन से ज़रूरी काम है जिन्हें कि हमें अभी अपने गुलदाउदी के पौधे पर करना काफ़ी ज़रूरी है। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, सामने आप जो ये पौधे देख रहे हैं, ये मैंने सितंबर के महीने में कटिंग से तैयार किए थे, जिसका वीडियो भी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया था। अब ये पौधे इतने बड़े हो चुके हैं, लेकिन अभी मेरे पास बड़े गमले खाली नहीं हैं, इसलिए मैंने इन्हें छः इंच के गमलों में रिपोर्ट कर रखा है। लेकिन जैसे ही मेरे गमले खाली होंगे, मैं इनको फिर से आठ या दस इंच के गमले में शिफ्ट कर दूँगी। तो दोस्तों, गुलदाउदी के पौधे को स्वस्थ और घना बनाने के लिए, साथ में अधिक फ्लावरिंग लेने के लिए सबसे पहले उसकी मिट्टी पर ध्यान देना होगा। तो गुलदाउदी के पौधे को मिट्टी जो है वेल ड्रेन और हल्की सैंडी मिट्टी काफ़ी पसंद होती है, क्योंकि ऐसी मिट्टी में इसकी जड़ें काफ़ी महीन होती हैं और उनको फैलने के लिए काफ़ी आसानी रहती है, जिसकी वजह से पौधा अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है और वो तेज़ी से हरा भरा हो जाता है। तो जब भी आप इसकी मिट्टी को तैयार करें तो उसमें कुछ मात्रा में रेत या फिर बजरी ज़रूर मिला लें, जिससे कि पौधे को आराम रहे जड़ों को फैलाने में। सैंडी सॉइल में पौधे की जड़ें मिट्टी से पोषक तत्वों को लेकर पौधे को बहुत आराम से पहुंचाती रहती हैं, इसलिए गुलदाउदी के पौधे के लिए सैंडी सॉइल का होना काफ़ी ज़रूरी होता है। दूसरा काम आपको करना है कि पौधे को आपको बगीचे में ऐसी जगह पर रखना है जहां पर गुलदाउदी के पौधे को कम से कम तीन से चार घंटे की धूप ज़रूर मिले, वरना कम धूप मिलने की वजह से आपका पौधा लैगी सा पतला सा होकर ऊपर की तरफ बढ़ने लगेगा और वो हरा भरा रहेगा, लेकिन उस पर कलियां नहीं बनेंगी और ना वो पौधा घना हो पाएगा। दोस्तों, अगर गुलदाउदी के पौधे के लिए हम पॉट की बात करें तो ये छः इंच के पॉट में भी लग जाता है, लेकिन इतने छोटे पॉट में इसमें फ्लावरिंग अच्छी तरीके से नहीं होती है और पौधा भी अच्छे से घना नहीं हो पाता है। तो कम से कम जब आप गुलदाउदी के पौधे को लगाएं तो आठ इंच का गमला ज़रूर सेलेक्ट करें।
और बेहतर होगा कि अगर आप 10 इंच के गमले में या फिर 12 इंच के गमले में इस पौधे को लगाते हैं तो ये पौधा काफ़ी हरा भरा और काफ़ी अधिक मात्रा में फ्लावरिंग करेगा। दोस्तों, guldaudi के पौधे पर अक्टूबर लास्ट या फिर नवंबर से काफ़ी मात्रा में मिली बग्स का अटैक होने लगता है, क्योंकि उस समय सर्दी स्टार्ट हो जाती है और मिली बग guldaudi के पौधे पर काफ़ी तेज़ी से अटैक कर देते हैं। और अगर समय रहते इनका ध्यान नहीं दिया जाता है तो मिली बग्स को चींटियाँ खाती हैं और वो चींटियाँ फिर सारे बगीचे के पौधों को और जितने भी guldaudi के पौधे होते हैं सभी को इन्फेक्टेड कर देती हैं। तो दोस्तों, चूँकि इस स्टेज में पौधा अभी हमारा काफ़ी छोटा होता है और वो कमज़ोर भी होता है और जब उस पर मिली बग्स का काफ़ी मात्रा में अटैक हो जाता है तो पौधा धीरे-धीरे कमज़ोर और होकर को ख़राब होने लगता है। तो पौधे को बचाने के लिए अभी से अक्टूबर से ही आप इसके ऊपर हर हफ्ते नीम ऑयल का अच्छी तरीके से पौधे पर स्प्रे करना शुरू कर दें, जिसकी वजह से आगे चलकर पौधे पे किसी तरीके के इंसेक्ट ना लगने पाएँ। अब दोस्तों, अगला और सबसे ज़रूरी काम जो हमको अपने guldaudi के पौधे पर करते रहना है बराबर, वो है पिंचिंग करना। तो दोस्तों, ये काम हमको तब तक करते रहना है जब तक कि प्लांट्स पर बड्स बनकर फ्लावरिंग नहीं होने लगती है और इस स्टेज से पहले हमको बराबर इसके ऊपर पिंचिंग करते रहना है, क्योंकि ऐसा करेंगे जब हम तो उस पर उतनी ज़्यादा ब्रांचें आएंगी और हमारा पौधा घना होता जाएगा और उस पर उतनी ज़्यादा ही फ्लावरिंग ब्रांचों पर होगी। क्योंकि जब आप ऊपर से एक ब्रांच को पिंच करेंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ से दो नई ब्रांचें निकलती हैं और जब आप उन दो नई ब्रांचों को वहाँ से पिंच करेंगे तो वहाँ से चार नई ब्रांचें निकलेंगी। इस तरीके से जब तक कलियाँ बनने का समय आएगा तब तक आपका पौधा काफ़ी घना हो जाएगा उन ब्रांचों को मल्टीपल करके। अब लास्ट में बात करते हैं कि guldaudi के पौधे को किस तरीके की fertilizer और कितने समय के अंतर पर देनी चाहिए। तो दोस्तों, guldaudi के पौधे को फास्फोरस रिच fertilizer काफ़ी पसंद है और ऐसी fertilizer पाके ये पौधा काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ करता है। इसलिए हर पंद्रह दिन के अंतर पर आप अपने guldaudi के पौधे को कोई ऐसी fertilizer देते रहें जिसमें कि फास्फोरस ज़रूर हो। तो उसके लिए आप बोन मील पाउडर डीएपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जब तक आपके पौधे पर बड्स नहीं बनने लगती हैं तब तब आपको अपने पौधे को बढ़ने के लिए नाइट्रोजन भी देना होगा। तो उसके लिए आप वर्मी कंपोस्ट खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं अपने इन पौधों को जो fertilizer देने जा रही हूँ वो आपके साथ शेयर करूँगी।
क्योंकि ऊपर वाली जो मैंने अभी फर्टिलाइज़र्स बताई है, वो जब मैंने पौधों को अपने रिपोर्ट किया था इन पॉट्स में, तब मैं इस fertilizer को दे चुकी थी। तो आज मैं आप लोगों के साथ में वर्मी कंपोस्ट खाद में कुछ दाने सी वीट मिला के अपने पौधों को दूंगी। तो यहाँ पर मैं चार गमलों के लिए इस fertilizer को तैयार कर रही हूँ। तो उसके लिए आठ चम्मच वर्मी कंपोस्ट खाद को ले लेती हूँ और उसमें लगभग एक चम्मच सी वीट ग्रेन्यूल्स के दानों को मिला लेती हूँ, क्योंकि इन दानों में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम के साथ साथ सारे वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं जो कि पौधे की ग्रोथ के लिए काफ़ी ज़रूरी होते हैं। और अब इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ और अपने सभी पौधों में दो दो चम्मच के करीब इस fertilizer को दे देती हूँ। तो इन सब बातों को ध्यान में रखकर और हर पंद्रह दिन के अंतर पर ऐसी fertilizer देना जिसमें कि फास्फोरस की मात्रा हो। साथ में पानी ज़्यादा नहीं देना है, क्योंकि ज़्यादा पानी देने से इनके तने जो हैं वो गल जाते हैं और जड़ों में फंगस आ जाती है। साथ में जो पत्तियां नीचे पौधे की टच कर रही होती हैं उन पत्तियों में भी फंगस आ जाती है। इसलिए दोस्तों गमले में किसी भी पत्ती को भी टच ना होने दें। जो भी पत्तियां सूखी या ख़राब हो उनको भी आप समय समय से निकालते रहें। तो आप देखेंगे कि आने वाले समय में आपके गुलदाउदी के पौधे पर बड्स ही बड्स नज़र आएंगी।